हेलो एंड वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स देखे आज मैं आपके साथ में मिरर वाल हेंगिंग का डिजाइन शेयर करने वाली हूं बहुत ही सिंपल है बहुत ही आसानी इसको बनाना बहुत ही छोटा सा है डिजाइन यह देखिए कितना प्यारा लगता है आप अपने एकॉर्डिंग ले सकते हैं तो मैं आज इसका फूल वीडियो आपको स्टेप बाइस बताऊंगी चलिए फ्रेंड्स को बनाना स्टार्ट करते हैं तो देखे फ्रेंड्स इस मिरर वाल हेंगिंग को बनाने के लिए हमें क्या-क्या समान चाहिए मैंने यह आपर 3 इंच का रिंग लिया है राउन्ड शेफ का कुछ यहाँ बने लिया सकते हैं तो इसको कंड करते हैं तर फ्रेंड्स देखें यह मने धागौ को कंड का लिया है अभी स्टार्टिंग में इस रिंग में जो भात वाटेक्व तोसुमार्छन को में लिए तो तोटल ऌट हम इन धागों को इस रिंग में अटेच कर लेते हैं तो देखी ग्रीन करा का कॉर्ड लेना है और डबल करने के बाद में हम इसको रिंग में अटेच करेंगे इस तरीके से अभी दूसरा ग्रीन चारों ग्रीन कॉर्ड हम सेंटर में करेंगे और पिंग कलर के कॉर्ड को लेप्ट और राइट में करेंगे अब्स्टेर ग्रीन तो देखे ग्रीन कॉर्ड हमारे यहां पर अटैच हो चुके हैं आप हमें पिंग कॉर्ड को अटैच करना सेम प्रॉसेस कॉर्ड को लेकर के डबल करना है और डबल करने के बाद में इसी रिंग में अटैच कर देना है अब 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 ऐसे एक ओड हमने किया ऐसे तीन कॉर्ड इधर और करेंगे और बचेवे चार कॉर्ड हम ग्रीन कॉर्ड के राइड साइड में करेंगे तो यहां पर देखिए फ्रेंट सभी धागों को मैंने इसमें अटेच कर लिया है टोटल आठ दागे पिंक कलर के चार दागी ग्रीन कलर के अब नेक्स्ट हमें क्या करना है दोनों को हाफ आफ डिवाइड करना है देखें इस तरीके से तो एक साइड में सिक्स कॉड हो गई ह है अब हम राइड से स्टार्ट कर रहे हैं किधर से स्टार्ट कर सकते हैं तो राइड तरफ की हम एक कॉड लेंगे जब जोकी डबाल हो गई है तो दो कॉड हो गई है उन दोनों में हम एक बीट्स को डाल देंगे यह इस तरीके से बीट्स डल गए अब हम इन दोनों कॉड पर इन पाचों कॉड से पाइप इन कर देना है मैं एक एक करके सिंगल सिंगल धागा लेना है और दोनों कॉड पर एक साथ पाइप इन करना है यह देखे ऐसे हैं सभी दागों को फैपिन कर लेंगे बहुत ज़दा यहां पर हमें टाइट भी नहीं करना है बहुत ज़दा धीला भी नहीं रखना है तो देखे एक लाइड मैंने यहां पर यह इस साइड में कमप्लेट कर लिए है अब जैसे हमने इधर से बनाया है राइट से वैसे हम लेफ्ट से बनाएंगे सेम ऐसे ही साइड के दो कॉड लेने हैं और एक बीट्स को डाल देना है दोनों में और फिस अभी कॉड इसमें पाइब इन कर देने हैं एक एक करके कर देने के पहरी लाइन हम तोड़ा देने हैं और देने के पहरी लाइन हम तोड़ा है थोड़ा सा डिलड़ा ही बनाएंगे और ज्यादा टाइट नहीं किके मारा बीट्स दिला हुआ है उस हिसाब से हम थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करेंगे झाल झाल यह देखिए बहुत अच्छे से लेले हाथों से यहाँ पर पाइपिल करनी है अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाएं और फ्रेंड्स अपने फ्रेंड्स के साथ में जादा जादा शेयर करिए तो यह देखिए ऐसे हम बचे हुए दो धागों को भी पाइपिन कर लेंगे अब देखिए लास्ट धागे मारे बचे हैं तो देखिए मैंने दोनों तरफ से एक एक लाइन बना लिया है अब यह चार धागे मारे सेंटर में आ गए हैं दो इस साइट से दो इस साइट से तो इन चारों को लेकर यहां पर हम एक स्क्वेर नॉट लगा देंगे यह देखिए स्क्वेर नॉट लग गया है अब हम सेम फिर रिपीट करेंगे इधर से फिर हमें सबसे पहले दो धागे ले लिने हैं और दोन धागों में एक बीट्स को हम डाल देंगे और सभी धागों से हम फिर देखिए जो हमने नॉट लगाया था वो नॉट के हम चार धागे हैं दो एक साइट कर लेंगे और दो एक साइट कर लेंगे दो इस वाले धागों पर पाई पीर होंगे और दो इधर से जो धागे आएंगे उन पर पाई पीर होंगे आएंगे हैंगे हैंगे नुट कर दो एक साइटा कर दो एक साइट कर दो एक साइट खी में वह रक साइट कि अधिक है से में कि करके सभी कॉर्ट को इस पर पाइपिन करते जाएंगे अधिक है नौट वाले धागों को भी हम इसी पर पाइपिन कर देंगे दो धागे लेफ्ट में और दो धागे राइट में यह राइट वाले पाइपिन हो चुके हैं अब यह फिर हम दो इधा छोड़ देंगे और इधार से भी हम सेम वही करना है दो धागे लेने हैं पहले एक बीट्स को डालना है कहांग है और कर देज और कि पैपिन कर डिना है इस और को व्हां कि है यहां फ्रैंट्ञा राइब को यूज़ना ज्याताइब बड़े बीच को यूझ करने विशा हो दांगे हो जाता है तो मटक हा राइब सो ना ने धूरत चोटा बेड रिंव ूद्स इस थोड़ा बड़ा हो जाता है तो कोई भी वीड्स यूज़ करें थोड़ा साइज छोटा होना चाहिए इस डिजाइट के लिए बातिया आप कोई भी यूज़ करें झाल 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 कि तुदी के इधर के भी सभी कॉर्ड हमारे पाइपिन हो गए हैं बस वो नौट वादे दो धागे बच्छे हैं उनको भी हम सेम ऐसे ही पाइपिन कर देते हैं कि अगया कि अगया कि अगया कि अगया कि अगया है अब फिर हम वही करेंगे जैसे यहां पर नॉट लगाया था वैसे ही हम यहां भी करेंगे चारो धागों को लेकरके एक स्क्वेर नॉट लगा दे ला है दो लाइन वारी यहां पर कंप्लीट हो चुकी है तो ऐसे ही हमें फाइफ लाइन अभी और बना लेने टोटल सेवन लाइन यहां पर कंप्लीट करनी है जैसे हम दो लाइन हमने बनाई यह फिर हमें थार्ड लाइन में भी दोनों साइड से दो डोदागे लेकरके बीट डालकरके ऐसे ही डिजाइन बना लेना है नीचे तक तो फाइफ लाइन iendo bersama5-0-0-0-0-0 में डिजकला में नहीं क कैसे बनाते हैं जो इधर में बताती हूं है यह जो बीच के हमारे चाहर प्लागातें इनकों में इसे छोड़ाकर दाना बाकी के कोर्ड़ से डिजकला नीए वें- पेसरे पर पाइपिन करना है एक जी से राइट वाले कॉट से हम पर पाइपिन किया है फिर कि लिपसे राइप करणा है आप जी देगे इस तरीके से टाइट आइट से जी आपको इतना बनाना है जो यह हमारी नॉट है सेंटर वाली उसके बिल्कुल सीधे-सीधे बिल्कुल उसके सामने आना चाहिए है यह दोनों का जो यह से लिए इतकल होना चाहिए यह यह तो काउंट करके इधर इदर काउंट करके भी लगा सकते लेकिन वी कुछ लगाने में ताइट हो सकता है तो इसके बिल्कुल सीधे-सीधे रखें आप यह बिल्कुल इसके बराबर मों हो गया है ऐसे हम दो-दो धा जालेंगे यह दिखे यह भी एप बिलकुल इक्वल हो चुका है तो बचे हुए कॉट से भी हम ऐसे ही डिजाइन बना करके रेडी कर लेते हैं तो दिखे प्रेंड यहां पर मैंने डिजाइन बना करके कम्प्लीट कर लिया है सबी कॉट से टोटल 5 दिजाइन इधर बना है 5 दिजाइन इधर बना है आप हमें अपना हार्ट शेप का एक रिंग लीना है और उसमें इस सभी कॉट को दिखे इस तरीके से अटैज करना है इसमें ढालि कोड को अटैज करेंगे सभी कॉट को हमें इक्कल इक्वल रखना है यह रिकेए इस तरीके से इसेख सेज नौट वाली कॉड है चार उनको पहले हम दो प्रेंक का दो इस साइड करेंगे का दो इस साईड उस सद में अटाइज करेंगे यह दिखे इस तरीके से यह दो हमने लेफ्ट साइड में कर दी अब राइट साइड वाली हम राइट साइड में करेंगे दीखे चारों कॉर्ड हमारी सेंटर वाली यहां पर पाइपिन हो चुकी है अब यह जो आगे की कॉर्ड है जिन में डिजाइन बनाया है अब इनको हमें इस पर पाइपिन करना है इस तरीके से एक एक करके हम सभी कॉर्ड को डबल टाइम पाइपिन करेंगे यहां पर हमारा एक नॉट यह ज्यादा लग रहा है तो एक नॉट हम यहां पर खोल देंगे जहां रिंग में अटाइच करेंगे तो हम उसी के अकॉर्ड इसे में डिजाइन के लेटेंगे कर देखिए फ्रेंज मैंने सभी कॉर्ट को रिंग में अच्छ से अटाच कर लिया है इस साइड का डिजाइन भी बना कर रेडि कर लिया है कैसे बनाना यह इस सब्सक्राइब लेकर हम उसको डबल कर लेंगे और इसमें अटाच कर लेंगे रिंग में इस तरीके से देखिए यह मेरा अटाइच हो चुका है आप उमें क्या करना है एक कॉट से दूसरे कॉट के उपर नौट लगानी है एक बार उपर की तरफ से एक बार नीचे की तरफ से यह देखिए हम एक बार उपर से एक बार नीचे की तरफ से गुमाते वे धागे को नौट लगाएंगे तीन नौट यहाँ पर हमें लगा लेनी है यह देखिए एक दो दो नौट लग गई है अभी यह दीसरा तो देखिए तीन नौट हमारी यहाँ पर लग गई है इसको अब हम ऐसे छोड़ देंगे और एक मीटर का ग्रीन कॉर्ड हमें अलग से लेना है और इस तरीके से देखिए एक साइड से इसका पकड़के इतना दागा पकड़के हम इसको इसमें रिंग में अटेच करेंगे इस तरीके से हमें रिंग में इसको अटेच कर लेना है और इसको अब हम ऐसे ही छोड़ देंगे और हम एक छोटा सा टुकड़ा और लेंगे पिंक कलर का यह देगे लगबग 10 सेंटीमीटर छोटा सा बिलकुल और उसको लेकर इस डिंग में अटेच कर देना है इस तरीके से का ग्रीन कोड़ को मैसे नीचे की तरड छोड़ देंगे और जिसमें बिज को डाला है उसमें से चोई लंबा वाला कौड है कोई भी आप लें दोनों में से एक कोड़ से हमें इस कौड़ पर दो बार सिंपल करनी है यह दिखे इस तरीके से एक कॉड नीचे छोड़ देंगे दो कॉड हो गई थी इमने डबल करके कॉड को डाला है बीट्स जिसमें है एक कॉड से पाइपिन करना है एक कॉड को ऐसे ही नीचे छोड़ देना है और उसके बाद यह जो ग्रीन कॉड है इसको हम नीचे से निकालते हुए इस रिंग में फिर से एक नॉट लगा लेंगे एक बार उपर से पाइपिन करके एक बार नीचे से करके इस तरीके से नॉट लगा कर आप इस ग्रीन कॉड को ऐसे ही छोड़ देंगे और यह पिंक वाला कॉड इस नॉट लगाई थी इसको लेकर के फिर कंटिन्यू करना है तीन नॉट हमने इधर लगाई थी तीन हमें इधर लगानी है यह देखे इस तरीके से यह दो हमारी लग गई है तीसरी नॉट भी लगा लेनी है तीनो नॉट हमारी लगकर रेडी हो गई है तीन इधर और तीन मीट्स के इस साइड में आप यह दोनों पिंक ओड है तो इसमें से यह जो जिस नॉट धागे पर हम नॉट लगा रहे है उस धागे को मैं रिंग के उपर से सिम्पली बस ऐसे मिकाल लेना है इस तरीके से और फिर से हम वही कंटिन्यू करेंगे नॉट को लगाएंगे दूसरे वाले धागे से एक बार उपर से एक बार नीचे से पिर से हम इधर भी तीन नॉट को लगा लेंगे दो तीन नॉट हमारी लग गई है अभी दर तो दीके तीन नॉट हमारी लग गई है फिर से हम क्या करना है हमें इस जो ग्रीन वाला कॉट था उसको हम इधर निकाल करके फिर से से वही नॉट लगा लेंगे एक बार रिंग पर उपर की तरफ से पाइपिन करके एक बार नीची की तरफ से दीके एक नॉट लगा लिया है हमने अब फिर हमें एक चोटा टुकडा पिंक कलर का ले लेना है जैसे हमने पाहले लिया था वैसे ही जितने चोटे टुक्रे से आप बना सकते हैं अपना डेले क्योंकि बस बीट्स कोई डालना होता है यह दिके डल गया फिर से और फिर हमें वही करना एक कॉट से इस पर पाइपिन कर देना है एक कॉट को नीचे ऐसे छोड़ देना है देखें अब फिर से ग्रीन वाले कॉट को निचे से निकाल करके एक नॉट फिर हम लगा लेंगे देखें अब फिर वही डिजाइन कंटिन्यू करना है यह आपर थ्री नॉट्स पिर लगानी है तो देखें त्री नॉट्स हमने फिर लगा ली है अब फिर फ्रेंट्स वही कंटिन्यू करना है दो कॉर्ड है मारे पास जिस पर हम नॉट्स लगा रहें उस वाले कॉर्ड को रिंग के उपर से सिम्पली वैस ऐसे निकाल करके नीची की तरफ लेकर आना है और फिर हम वही डिजाइन कंटिन्यू करेंगे नॉट्स लगाना है थ्री त्री नॉट्स हमने लगा ली है नॉट्स लेना है और उसे एक नॉट्स लगादेना रफ हम एक छोटा सु षूपडा पंक कलर कर लेंगे बीट्स को बालेंगे और फिर बनाले और यंदागों करैंप तो अगर यागे बची की तो हम एक डिजाइन और बना लेंगे उसके recording तो चलिए इतना design हम 7 design बना करके complete कर लेते हैं तो देखिए friends मैंने ये left side और right side दोछे में design बना ली इधर के मैंने extra cord भी cut करके पीछे stitch कर दिए हैं इदर के देखे हम अभी बताते हैं तो कैसे करने हैं तो यह जो हमने जिसमें बीट्स आ रहा था वही वाले कॉट्स हैं इनको हम चुटा-चुटा कट कर देंगे तरीके से और यहीं पर पीछे स्टिच कर देंगे इस तरीके से हम यह सभी कॉट को जितनी डिजाइन है समय कॉट्स हैं सभी में कट करके स्टिच कर देंगे पीछे यह कि इस तरीके से हम बागे के भी डिजाइनमे द्धागों को स्टिच कर देते हैं है तो देखिए मैंने सभी दागों को पीछे स्टिच कर दिया है कट करके अभी मैंने इनको बीमेसिट स्टिच कर देंगे बचे तो हम और बना देंगे आगर नहीं बचेगी तब इनको हम कट करके स्टिच करेंगे तो आप हम इसमें दूसरा यह मैं आटेच करना है तो इस तरीव हमा लेंगे हम और हुआ अपना दूस्टा वाला हाउड शेप ला रिंग लेंगे इस तरीके से रखेंगे और इन सभी को चाट को में इस पर पाइपिन करना है तो अब हम इस पर पाइपिन करेंगे सभी धागों को यह देखिए इस तरीके से थोड़ा हमें यहाँ पर धीला पाइपिन करना है क्योंकि हम इसमें अपना मिरर को अटैच करेंगे यह देखिए इतना सा थोड़ा सा गैप हाफ इंच तक का गैप हम कि ऐसे ही हम एक एक करके सभी धागों को यहाँ पर डबल पाइपिंग करेंगे और सभी में हमें गैप को जरूर रखना है कम जादा नहीं करना इकोल गैप रखना है तो जैसे देखिए मैंने यह पास धागों को पाइपिंग किया है देकर के ऐसे हम अपने बचे वे सभी धागों को इस रिंग पर गैप देकर पाइपिंग कर लेते हैं तो देखिए मैं यह पर सभी धागों को गैप देक करेंगे और जो नीचे की तरफ यानि इस साइड में इसमें डिजाइन बना उसमें हम बाद में पाइपिन करेंगे तो दिखे सेंटर वाले कॉर्ट को पहले हम पाइपिन कर लेते हैं ताकि हमें आसानी हो जाए धागों को एक इधर के उधर धागे नहीं हो तो यह देखे सबसे दागों को करते हैं यह देखे यहां पर फ़हां यह वाले लेफ्ट का हम लेफ्ट में कर रहे हैं तरह थोड़ा टाइट से करना है बहुत ददार लूज नहीं करना यहाँ पर जागा वैसे भी बाद में लूज हो जाता है तो ये देखिए येवाला कॉड हो गया है अब हम राइट साइड का कॉड भी कर लेंगे सेंटर के हमारे कॉड सभी मदब दोनों कोड यहां पर पाइपिन हो चुक्के हैं आप जो दोनों साइड में कॉड है उनको हम पाइपिन करेंगे एकन करके कि इस तरीके से एक कोड लेते जाना है और पाइपिन करते जाना है अच्छे से टाइट से पाइपिन करेंगे धागों को धीला नहीं रखना है कि धागा डिला रहेगा तो हमारा मिदर भी धीला रहेगा उसको निकलने का चांस हो जाएगा कि अच्छे से टाइट से धागा को पाइपिन करना है यहाँ पर तो ही दिखे राइट के मैंने तीन धागे करके बता दिया अब लेट के भी हम सेम ऐसे ही पाइपिन कर लेंगे तो इसी तरीके से हम सभी धागों को स्रिंग में पाइपिन करके रेडी कर लेते हैं तो देखे मैंने इस रिंग पर भी अच्छे से दोनों साइट पाइपिन कर लिए नीचे भी और उपर भी तो पहले से हो गया तो आब इसे मागे के तरफ गुमा लेंगे इसमें अब की अधायच करना है ए तो दीक तरीके से यह मैंने 10-1 यह मिरर लिया है कि तो इस यह मिरर को इस तरीके से रखेंगे इसमें कि यह देखे है इसे जो में इस लिए चोड़ा था लेम में उस गलप में अच्छे से उपास कर लेंब आजांद इसको इसको लिए अब हम नीचे से धागों को एक एक करके निकाल करें उपर के रिंग में पाइपिन करेंगे पहले हम सेंटर के दो कॉड लेने हैं में इस तरीके से लेके परे सेंटर वाले कॉर्ट कॉम पाइपिन करेंगे करेंगे कर लिया है अब लेट वाला है अब लेट वाला है अब अब यह थोड़ा नीचे को भागता है लेकिन जब अच्छे से पाइपिन हो जाएगा तब यह सही आ जाएगा अपनी जगेतर कि दोनों हमने सेंटर के कॉर्ड को यहां पर पाइपिन कर दिया है ऐसे हम एक एक कॉर्ड लेते जाएंगे और सभी कॉर्ड को हम ऐसे ही पाइपिन करते जाएंगे शीशे को पीछे की तरफ किसकाते जाएंगे क्योंकि अभी ऐसे फिक्स नहीं होगा जब सभी धागे अच्छे से पाइपिन हो जाएंगे तो यह अपनी आप बहुत अच्छे से इसमें विक्स हो जाएगा अब आज पीशे को हम इसमें आगे की तरफ कर लेते हैं तो देखिए यहां पर मैंने अच्छे से सभी धागों को मिरर के ओपर रिंग में पाइपिन कर दिया तो मेरा मिरर बहुत अच्छे से देखें फिक्स हो गया है पीच्छे से भी आब हम आगला डिजाइन बनाएंग तो जो यह देखिए हमने उपर डिजाइन बनाया था यह वाला और यह साइड में जो बनाया था सेम यही डिजाइन हम नीचे बनाएंगे यहाँ पर तो यह देखिए यह जो साइड में हमने डिजाइन बनाया था उसका यह पिंकरर के कॉर्ड इन दोनों कॉर्ड को हम ऐसे ही चोड़ेंगे यह दो कॉड को मैं से छोड़ देंगे बाकि जो हमारी ओपर से कॉड आ रही है उन सभी कॉड में हमें डिजाइन को बनाना है तेक है जैसे हमने वो बनाये था सेम प्रोसेस यहां पर भी है हाफ-फ कॉट हम ले लेंगे दोनों साइड से यह देखें ऐसे और सेम प्रोशेस करना है दो कॉट लेना है किसी भी साइड से ड्स हर अब स्टार्ट कर सकते हैं लेफ्ट या राइट किदार से भी दो कॉट लेकर एक बीट्स को डालना है और बाकी के कॉट से उस पर पाइपिन करना है कि यह दिखिए बहुत यह आसानी से हो जाए गए है यह सभी धागों में हम ऐसे ही पैपिन कर लेते हैं और इस साइड से भी एक लाइन में बना लेते हैं देखें एक कैने कंहिंड हो गया है अब अजय से हमने यह डिजाइन बनाएथा यहां भी करना है और जब यह से उपर बनाए था वैसे निचे भी बनाना है बस इतना करना ऊपर हमने seven भीट्स डाले थे यहां पर हमें 6 बीट्स डाले एक हम कम कर देंगे ना डिजाइन करके यदकर लेते watching बंनानी है को फ्राइंड्स देखे यहां पर मैंने यह डिजाइन बनाकरखे 25 34566 बिच बुरला था मैंने तरीके से देखिए अटेच करेंगे इसमें सेंटर से अटेच करना शुरू करना है यह देखिए एक-एक कॉड लेते जाना है और अटाइप्स करते जाना है इसमें जो भी कॉड इसमें छोटे हैं उनको हम जान कर लेंगे यह की बास्केट में भी थोड़ा एक-एक-मीटर कर कॉड लगेगा इसमें जो बड़े हैं वह ठीक हैं जो छोटे हैं उनको हम जान कर लेंगे तो यह देखे जैसे हमने यह 6 कॉड को अटाइच किया है सेम ऐसे ही हम इस साइड में 6 कॉड बचे इनको भी अटाइच कर लेंगे और इस साइड के भी लेफ्ट के भी सभी कॉड को अटाइच कर लेंगे फिर उसके बाद में जो बचेगा उसमें हम अलग से कॉड अटाइच करेंगे तो फ्रेंड्स मैंने सभी कॉड को रिंग में अटाइच कर लिए जितने हमारे पास थे आब हम एक्स्टा कॉड इसमें अटाइच करेंगे तो दिखें वनवन मीटर के मैंने कॉड को कट किया है अब इसमें हम कॉड को अटाइच करेंगे देखें यहां पर मैंने कॉड को अटाइच कर लिया है वनवन मीटर के तो सेंटर में मैंने यह दो ग्रीन कॉड अटाइच किये हैं और लेट साइड में 6 कॉड और राइट साइड में 6 कॉड देखें 1-2-3-4-5-6 और 6 कॉड इदर तो टोटल यहां पर 12 और 2 14 कॉड 14 कॉड अटाइच किये मैंने आप देखे हमें क्या करना है यह देखे हम यहां से ग्रीन से स्टार्ट कर रहे हैं सेंटर से चारो कॉर्ड लेकर सेंटर वाले कॉर्ड में एक बीट्स को डाल देंगे इस तरीके से और नॉट को लगा देंगे कि इसी तरीके से हम सभी पूरे रिंग में सभी कॉर्ड में ऐसे दो दो कॉर्ड लेकर सेंटर वाले कॉर्ड में देंग बीट्स को डालेंगे और नॉट लगा देंगे कि इसी तरीके सेंटर वाले कॉर्ड में देंगे यह देखे जैसे मैंने फ्रैंड से थ्री बीट्स को डाला है ऐसे ही हम पूरे रिंग में यही करना है में एक एक बीट्स डाल देना है और एक लाइन कंप्रेट कर लेने सिर्फ एक लाइन में ही बीट्स डालना है फिर जब नेक्स लाइन आएगी सेकेंड लाइन तो वह हम हुआ इसे स्टार्ट करेंगे देखिए दो गृन कोड्द ले लेंगे और दो पिंक कॉड्दा सेंकर ने ए यह देखिया अब जब यह सकेंड लाइन कंप्लीट होगा तो थार्ड लाइन में भी हमें सेम यही करना है दो नौट के दो दुधागे लेकर के एक नौट लगा देना है सेंटर में यह देखिये इस तरीके से ऐसे हमें बास्केट बना लीने जितनी बास्केट आपको चाहिए इतनी बना लो लगा 15 लाइन तक हम बनाकर के रेडि करते Kellщее' के बाद देखते हैं अगर कम लगेगा तो और बना लेंगे तो चलिए 15 लाइन हम ऐसे बना करके रेडी कर लेते हैं और फ्रेंड्स यह देखिए जो यह हमारे डिजाइन के कोड चूटे हुए यहां पर तो ग्रीन कोड को तो मैंने यहीं पर स्टिच कर दिया है और यह जो प का मर्जी उतना डालें अका यह जो दिएखिए मैने ट्री वैल्स डाली यहां पर इनको डाल करके और अधागों को स्टिच कर देंगे यह दोनों साइड में यही करना है अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो मट डालिए और यहां पर इनको कट करके हम स्टिच भी कर सकते हैं धागों को दूसरे साइड भी हम यही कर लेंगे और इसके बार फ्रेंड्स यह जो रिंग हमारा है यह देखिए यहां पर इसको हमें कैसे भरना है एक मीटर का हम कॉड ले लेंगे और उसको इस तरीके से हमने यहां पर एड़ कर लिया है इस दागे को हम कट करके स्टिच कर देंगे चोटा सा करके तो यहीं पर पीछे यहीं पर हमने स्टिच कर दिया है इसको अब आगे का हम डिजाइन बनाएंगे यह देखिए एक बार उपर की तरफ से एक बार नीचे की तरफ से पर एक बार उपर की तरफ से एक बार नीचे की तरफ से अधिए ऐसे ही करते हैं पूरे रिंग को जितना भी खाली कवर कर लेंगे और यह बास्केट बना करके हम रड़ी कर लेते हैं और फ्रेंड्स देखे मैंने यह बास्केट बना करके कम्प्रेट कर लिया है टोटल मैंने यहाँ पर देखे वन टू थ्री फोर फाइप सिक्स सेवन एट नाइन टैन 11 टोईल थाटिन फोटीन फोटीन लाइन बनाई है मैंने आपको जितना चाहिए आप उतना बना सकते है बड़ा चाहिए तो बड़ा भी कर सकते हैं छोटा चाहिए तो छोटा भी कर सकते हैं अब हमें क्या करना है सबी धागों को हमें इस तरीके से पकड़ना है और एक लंबा धागा इसमें से ले ले कोई भी कलर का ले ग्रीन या फिर पिंक ग्रीन से कर रही हूं और इस तरीक कि थोड़ा सा और हम रैप कर लेंगे जितना मारा धागा है और उसके बाद में धागे को स्टिच कर देंगे पीछे कि देखें हमारा जितना धागा था उतना हमने रैप कर दिया है अब इस धागे को हम यहीं पर स्टिच करें दे रहें अब दिखिए बास्केट में यह धागे सारे ढीले हैं इनको हम अच्छे से खीच करके टाइट कर लेंगे सभी धागों को एक करके खीच कर टाइट करने के बाद में हम बेल्स को अटैच कर देंगे नीचे सभी धागों में एक भी दाग क छोडा नहीं सभी में अच्छे से अटैच कर दिया और यह धागा 3,2 वा सभी आटिछ कर दिया है यहां पर दिखिए दोनों साइट में लें भेल्स भी अटैच कर दी थी एक साइट में इदर भी कर कर दिया और यह उपर का दिंग भी अच्छे से रैप करके पीछे स्टेच कर दिया है धागे को यह पूरा हमारा मेरा वाल हेंगिंग रेडी हो गया बनके इनको सिंपल डिजाइन है बहुत ही छोटा सा कैसा लगा फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तुम्हें आगे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में एक नई डिजाइन के साथ में